हेलो स्टूडेंट, अगेन आपका स्वागत है एक न्यू वीडियो में। तो आज की हम बात करेंगे ड्यू सोल के थर्ड एंड फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए। जैसा आपको थंबनेल में दिख रहा है, हम यहाँ पे तीन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने आए हैं। तो एडमिशन आपके स्टार्ट हो चुके हैं, लास्ट डेट एक्सटेंड हुई थी ग्यारह नवंबर आपकी लास्ट डेट है। तो पहला जो प्रॉब्लम आ रही है स्टूडेंट को आ रही है कि सर हमने अपनी जो फ़ी है वो पे कर दी है, बट लेकिन हमारी फ़ी रिसिप्ट डाउनलोड नहीं हो रही है। अब ये प्रॉब्लम उन्हीं स्टूडेंट को आएगी जो स्टूडेंट अपनी पेमेंट करने के बाद ही एक दो घंटे बाद ही अपना जो फ़ी रिसिप्ट रिसिप्ट है वो डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं आपको बता दूँ, आपकी जो फ़ी रिसिप्ट रिसिप्ट होगी वो आपके चौबीस घंटे के बाद ही आपको देखने को मिलेगी आपके student dashboard पे। मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा रखा है, आप वहाँ पे देख सकते हो। जैसे आप अपना student dashboard लॉगिन करोगे उसके नीचे ही आपको डाउनलोड फ़ी रिसिप्ट देखने को मिल जाएगा लिंक, तो आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो। फिर सेकंड आता है कि सर जी हमने अपनी जो पेमेंट है वो तो कर दी, सब्जेक्ट भी चूज़ कर लिए और अपनी पेमेंट भी कर दी, बट लेकिन वहाँ पे ना हमारी फ़ी रिसिप्ट डाउनलोड हो रही है और जब हम पोर्टल पे लॉगिन करते हैं तो वहाँ लिखा था your last payment is active. तो वहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है बहुत सारे स्टूडेंट को। दो फ़ी पेमेंट करने के बाद एक दो दिन हो चुके हैं, दो तीन दिन हो चुके हैं, बट लेकिन उनकी जो फ़ी रिसिप्ट है वो नहीं आ रही है। अभी क्या दिक्कत है तो मैं आपको बता दूँ, ये देखो ये सोल की तरफ से ग्लिच है पोर्टल में, आपकी तरफ से कुछ नहीं ऐसा होता है। बहुत सारे स्टूडेंट एक टाइम पे अपनी पेमेंट कर रहे होंगे तो वेरीफाई करने में एक एक करके उनको टाइम लगता है। तो एकदम से जब ज़्यादा क्वांटिटी यानी कि ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट पेमेंट कर देते हैं एक सेम टाइम पे, तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो उसके बाद वो एक एक करके वेरीफाई करेंगे, फिर स्टूडेंट कंफर्म करेंगे कि किस किस ने पेमेंट कर दी है। तो आप टेंशन मत लो, अगर आपकी प्रॉब्लम अभी भी ये आ रही है तो एक से दो तीन दिन में वो ठीक हो जाएगी, उसकी आप टेंशन मत लो। अगर आपका कह सकते हो, अगर आप आपका ये सब, आपकी जो एडमिशन है वो कंफर्म नहीं होता है तो आपकी जो पेमेंट है, जो आपके पैसे हैं वो रिफ़ंड हो जाएंगे। बट आप ये जो स्क्रीनशॉट आप लेके रखना कि आपने पेमेंट कर दी थी एंड उसके बाद जो पेमेंट है वो एक्टिव दिखा रहा था, तो आप ये सोल में जाके भी दिखा सकते हो। बट लेकिन आपकी कोई टेंशन की बात नहीं है, एक दो दिन में वो चीज़ ठीक हो जाएगी और बहुत सारे स्टूडेंट की ठीक भी हुई है इस प्रॉब्लम। तो आप टेंशन मत लेना, अगर एडमिशन कंफर्म नहीं होगा तो आपकी पेमेंट रिफंड हो जाएगी एंड अगर लास्ट डेट एक्सटेंड नहीं होती है और टाइम निकल जाता है तो सोल की तरफ से गलती मानी जाएगी और आपको एडमिशन करा दिया जाएगा आपके बाद में भी, ठीक है। मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर आपकी पेमेंट आपको रिफ़ंड कर देते हैं और आपकी जो डेट है एडमिशन की वो ख़त्म हो जाती है तो भी सोल जिम्मेदार है, वो आपका एडमिशन करा देगा, तो आप टेंशन मत लेना। अब आपको बता दूँ third semester and fifth semester के एडमिशन जो ग्रुप लिंक है व्हाट्सअप के, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से जाके ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे भी आपको अपडेट मिलती रहेंगी। तो अब बात करते हैं रॉन्ग सब्जेक्ट। देखो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, उन्होंने एडमिशन टाइम पर सब्जेक्ट चूज़ करे थे, बट लेकिन अब वो अपना fee receipt चेक कर रहे हैं या अपना student dashboard लॉगिन कर रहे हैं, तो वहाँ पे उनको सब्जेक्ट अलग शो हो रहा है, यानी कि एक आधी सब्जेक्ट ऐसा है जो उन्होंने चूज़ ही नहीं करा था, बट लेकिन उनको वो देखने को मिल रहा है। तो ऐसी कंडीशन दो होती हैं। पहली, अगर आपने अपने क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट चूज़ नहीं किया, क्योंकि जब आपका कोर्स स्ट्रक्चर आता है तो उसमें लिखा होता है कि अगर आपने दसवीं में ये चीज़ पढ़ी है, क्या दसवीं से बारहवीं तक ये पढ़ा है, क्या पहली से दसवीं तक ये पढ़ा है, तो आपको ये सब्जेक्ट चूज़ करना है। तो ये सारी बहुत सारे स्ट्रक्चर होता है, क्राइटेरिया होता है। अगर आपने अपने क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट चूज़ करा है और फिर भी वो चेंज हो गया है, तो आप साउथ कैंपस या नॉर्थ कैंपस विज़िट कर सकते हो एंड उनको बता सकते हो कि भैया हमारे सब्जेक्ट यहाँ पे चेंज हो गए, हमने कोई और सा सब्जेक्ट चूज़ करा था। तो वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वहाँ पे मिल जाएगा, वो ऑटोमेटिक भी ठीक कर देंगे। और एक आता है सेकंड कि आपने खुद ही सब्जेक्ट गलत चूज़ कर लिए हैं और वो Sol की तरफ से ऑटोमेटिक चेंज कराए गए हैं। तो ये दो चीज़ हो सकती है। बाकी अगर छोटा मोटा ग्लिच होता है उसकी वजह से भी ऐसा देखने को मिलता है कि सब्जेक्ट अलग दिख रहा हो, बट लेकिन कुछ टाइम में वो ठीक हो जाती है। बट लेकिन अगर आपके 10 से 15 दिन बाद भी यही चीज़ देखने को मिल रही है कि हमारा सब्जेक्ट वहाँ पे अलग मेंशन है जो कि हमने चूज़ नहीं किया था, तो आप साउथ कैंपस या नॉर्थ कैंपस विजिट कर लेना, वहाँ पे आपकी ये सारी चीज़ ठीक हो जाएगी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग। तो यही तीन दो तीन यहाँ पे प्रॉब्लम थी जो स्टूडेंट को आ रही थी। I hope आपको इस सॉल्यूशन इसके मिले होंगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी न्यू नोटिफिकेशन के लिए। अभी भी कोई डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, बाकी आपको रिप्लाई वहाँ पे मैं कर दूँगा।